तेश्टी है और इसका खुस्बू भी बहुत अच्छा रहा है तो चलिए इसका रेसिपी श्टार्ट करते हैं हमनों बनाना स्टार्ट करते हैं किस तरह से बनाए है जिसका मैं आज सॉस बनाने वाले हूं बिल्कुल मार्किट की जैसे सॉस करते हैं किसले सी कांड़े लाइक चलिए इस सबसे पहले है इस तरह से तरह से कट लगा लेती हूं क्रौस का यह इस लेगा हुँ था कि हमारा चिलका ऐच्छा तरीका से निजा जाए और मैं इस तरह से साटे में कट लगा करके इसको च्ट पेब डाल दो डूड़ा कि फ यह देखिए फ्रेंड मैं गेस पे इसको चला देती हूं कमस्कम 10-15 मिनिट इसको वालना दस में अट्रेस्ट यह अची तरीका से पग जाएगा तो चलिए इसको पहले उबाल लेती हूं यह बिलकुल यह देखिए छिलका निकलना शुरू हो गया इसका यह देखिए कुदो क आजर गज्टेंट के अपे इसको थन्दा परने के बाद इसको छिलका निकालेती हूं तो पहले चटनी कि ली मैं फ्रशनके चाटने मार्यर मार्केट में अबलीबल हो जाता है अगर आप गड़ी नहीं तो आप इसको ड़र पतला स्लाइसेस कार लेती हूं पहले इसका इस तरह से बढ़ा है कुछ को मैं टुकड़ा वाइच कात लूगी और इसको सबसे पर ने प्राइ करों पहले तरह से बेलकुल पतला पतला स्लैस साथ देख सकते हैं मेरा स्लैस कितना पतला हैं यह देखिए गार्णिश के लिए थोड़ा समय रखोंगी यह देखिए इस तरह से बचा हुआ कुछ ना रियोगा मेरे पास इसका मैं टुकरा कर लेते हो जोड़ा सेप में काट लेती हैं इस तरह से इसकुर इस तरह से काट लेना है में इस तरह से ताकि मुह में जाए तो मुह में आने के बाद इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो फ्राय होने के बाद तो इसका टेस्ट और भी लाज़िबा हो जाता है तो यह देखिए फ्रेंट कितना आसानी से मेरा छिलका निकल जा रहा है सारा यह देखिए इस तरह से छिलका निकाल की मिक्सी बॉल में इसको डालना है और डालने के बाद सब्सक्राइब दिखिए बिल्कुल आसानी से चिलका निकल जा रहा है इसको मिक्सी बॉल में मैं इस तरह से डाल देते हूं दाल की इसको एक बार मिक्सी चला लेना है उप्रू तो यह देखिए फिर्द मैं इसको पीशली बिल्कुल अच्छा से पतला करके पीशली हूं तो अब मैं इसका तरखस्वा लगाती हूं तो चलिए तादरा करते हूं है तो मेरा पे छोड़ा से रिरिफाइड बायो क्या स्टेल आप सकते हैं डीड मेरे रिखे ऑना ही तौरा रिकल्ड हो जैना पार novo मेरेस्स का जिबedsię अच्छा करें दो इच्छे से ब्राउन होने तक में डेखा लेक्टी हूं अश्र भी कुई से तरह फ्राइ करना है अग्याक में देख को भी देखी तरहते हमें में दॆरा खुर्बा ब्राउं नहीं यह करना मैं दो इस किता नहीं क्वेड़ने गदेखी देख साफित जब यह ब्रॉम हो जाएगा तो ग्लास ने डालोगी ज़िकर बस होने वाला है तोड़ा का और लगईगा अबसी हो जाएगा कि अधिया है इसमें लाशनी इसको डाल देती हूं कि इसको चादर खेर नहीं करना हमके लेके लिए अमेश करने का लोगी बंद करने करें तो तौह सब पास फोरण डाल देती हूं पता में एक में चादर खेर एक हो। भीज़ते हैं जसे टोका सोमची हुआ है जुक हें राधे जाएक नासज़ देती हूं नहीं आप लग чув þüne तो आप लोग को को पास साइड अबलबल नहीं होगा तो आप दाल चीनी का लोगत न पहले सकते हैं में एसको पास Dannam ब्राउन होने तक फ्राइब कर देती है अब यह हो चुका है ताकि थोड़ पेश्ट में थोड़ जहाल है तीखा लगे थोड़ तो अब मैं इसमें जो ग्रेवी बना के रिखे थी ना ये टामेटो का ये डाल देती है अब ये तो अब ये तो अब जोड़ा आधा चमश नमक डाल रही हूं इसलिए क्योंकि इसका ट्रेश्ट में खट्टा मिठा ट्रेश्ट आजाएगा फिर नमक डालें चीनी भी आड़ करूंगी तो अब पकार लेती है थोड़ा समय तो अब ये तोड़ा सा हल्दी डाल रहे हूं बिलकुल थोड़ा सा तो टीश्पून के मतलब इतना तो अब ये तो अब ये उबल रहा है अब मैं चीनी डाल देती हूं एक दो दूब टीश्ट करके देख लीजी होगा अगर आपको और जरूरत हो तो आपको और डाल सकते हैं इस पर थोड़ा सा और गाढ़ा करना क्योंकि थोड़ा लिफ्यूडी फॉर्म में है ना फूरा सा गाढ़ा करना बिलकुल हैल्दी अपने खर में इसा सॉस बना के रखिए इस्ट लिफ्कुल खराद नहीं होगा अब फ्रीज में किसी कांशी वोतर में परके रख दीजिए और आप खाये बच्चे को दीजिए बहात हैल्दी है अधा चमिछ के ज самой में धूरा से संफ ली हूं आप चाहे थो िहाद सोह बहुत टेकी के साथ यंदी भी होता है डायेशन इसपली बहुत अच्छा होता है तो इस का में अच्छा होता है साथ इसको खोदिए हो थे अलग से बासे गाट हमारा तॉमका को निद्यार है विए गज्लिट को टिस्टाइए ऑन अबनत में हेल्दी कुछ्ट टालदी य्यार विए ठीज गडीत चनिद है तो इहां पे मैं जो करणे चिल पिंस तरह से hoo है भी को इन वुर्य हं जिस तरहसे हम है अजित पर में रखी थी, ऐसे ही, याना खाय क्या हो, बोगी में इस्टर से डाल देती हूँ थैंक्यू पर वाचिन इस वीडियो लाइक और सब्स्क्राइब में चानल